हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल grahany garden blogs में। दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कि जब भी हमारे घर में पूरी फैमिली सभी के घरों में एक साथ में होती है तो बहुत सारा खाना भी बनाना होता है, साथ में सभी के पसंद की भी चीज़ें हर दिन बनती है। आज भी मैं कुछ स्पेशल ही बनाने जा रही हूँ, क्योंकि अभी पूरी फैमिली हमारी एक साथ हुई है। मतलब अक्सर करके जैसे कोई त्यौहार वगैरह के समय में पूरी फैमिली एक साथ होती है, क्योंकि बच्चे वगैरह जब बाहर रहते हैं तो उन्हें ऐसा खाना भी नहीं मिलता है और उन्हें एक आस लगी रहती है कि घर में जाएंगे तो हम हम अपनी पसंद का खाना बनवाएंगे और पेट भर के खाएंगे। तो बस आज मैं ऐसी ही स्पेशल डिश बनाने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने तीन कटोरी दाल ली है। लगभग एक पाव से ज़्यादा दाल है मेरी, और इसे मैंने दस मिनट के लिए पानी में भिगो कर रख दिया। आप देख ही पा रहे होंगे कि मैं सारे फैमिली के लिए जब इतना सारा खाना बना रही हूँ तो आटा वगैरह भी हमें ज़्यादा ही लेना होगा। तो आटा भी मैंने ज़्यादा ही लिया है और तीन टिल्ली इसमें तेल डाल दिया है। और स्पेशल बनाना है तो उसके लिए थोड़ा सा हमें सारी क्वांटिटी जो होती है वो ज़्यादा में ही डालना होता है। तो देखिए, बस मैंने तेल डालकर थोड़ी सी अजवाइन डाल ली है और साथ में एक चम्मच नमक, क्योंकि हमारे आटे की क्वांटिटी ज़्यादा है तो उसी के हिसाब से एक चम्मच नमक और थोड़ी सी कलर के लिए हल्दी डाल दी है, क्योंकि मुझे बनाना है दाल बाटी। तो दाल तो मैंने आ, मतलब थोड़ा पाँच दस मिनट के लिए थोड़ा धुल कर अच्छे से ढक के रेस्ट करने के लिए रख दिया है। आटा लगा लेती हूँ तो मेरी दाल की जो प्रोसेस हम लोग गैस पे करेंगे तब तक हमारा जो आटा होता है वो भी अच्छा सेट हो जाएगा। तो बस अच्छा हमारा आटा हमने खस्ता कर लिया और थोड़ा थोड़ा हमें हल्का हल्का पानी डालकर इस आटे को लगा लेना है। थोड़ा टाइट ही लगाना है, जिस प्रकार से रोटी बनाते वैसे नहीं गूँथना है, थोड़ा सा टाइट आटा चाहिए हमें। और उसके बाद हम इसकी बनाएंगे बाटी, लेकिन अभी हमें फ़िलहाल आटा लगाकर ही रखना है और इसे भी ढककर हमें दस मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देना है। और जो हमने दाल फुलाने के लिए रखी थी, अब उसे हम लोग थोड़ा कुकर में डालकर दो सीटी लगा लेते हैं, क्योंकि दो सीटी लगाने से ही हमारी पूरी दाल गल जाएगी। आप देख ही रहे होंगे कि मेरी मिक्स दाल है, चना, उड़द, मूंग और तुअल की, साथ में उड़द, मसूर, मतलब पूरी मिक्स दाल है। क्योंकि बाटी जब भी हम लोग बनाते हैं तो मिक्स दाल अगर बनाते हैं तो उसके साथ में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो बस थोड़ा पानी डालकर हमें हल्का सा इसमें थोड़ा तेल डाल देना है, एक चम्मच, और थोड़ा सा नमक। इससे बहुत जल्दी हमारी दाल गल जाती है। साथ में थोड़ी सी हल्दी पाउडर, और बस इसे हमें ढक्कन लगाकर दो सीटी होने देना है और गैस को बंद कर देना है। जैसे ही हम लोग हमारी दो सीटी हो जाएगी बंद कर देंगे। उसके बाद जो हमने आटा लगा कर रखा था ये भी हमारा सेट हो गया है और इसे थोड़ा हम लोग और अच्छे से सॉफ्ट कर लेते हैं। और सॉफ्ट करने के बाद में छोटी बड़ी जिस भी आकार में आप बनाना चाहते हैं वैसे हमें इसकी बाटी बनाकर पहले ही तैयार कर लेना है, क्योंकि बहुत सारी रहती है तो और अकेले को बनाना रहता है तो थोड़ा सा टाइम भी लगता है। तो इस प्रकार से हमें पूरी बाटी बनाकर यहाँ पहले ही रेडी कर लेना है। वैसे दोस्तों जब हम पूरा परिवार जब मिलता है तो सारी चीज़ें बनाने का भी मन करता है। ऐसा लगता है कि उनकी पसंद नापसंद सब एक आ, मम्मी को तो पता होती ही है, लेकिन साथ में वो सोचती है कि बच्चे तीन या चार दिन ज़्यादा से ज़्यादा इतने ही दिन रहते हैं, क्योंकि ज़्यादा समय उनके पास में भी नहीं रहता है, चाहे पढ़ने लिखने वाले बच्चे हो या फिर जॉब के वाले बच्चे हो, बस वो थोड़ा सा अपना छुट्टी लेकर जब आते हैं तो हम भी सोचते हैं कि पूरी फैमिली के साथ में इंजॉय करें और अपनी मनपसंद का खाना बनाकर खिलाएँ। क्योंकि एक माँ का तो यही एक रहता है कि अपने बच्चों को हमेशा अपनी अपनी पसंद का, क्योंकि बहुत बहुत दिनों बाद में ऐसा खाने को मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है, हमें बनाने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी अच्छा लगता है। तो बस आज तो मैं इस प्रकार से बाटी बना रही हूँ, कुछ नए तरीके से बना रही हूँ। आप देख ही रहे होंगे, क्योंकि ऐसी बाटी मैं भी पहली बार बना रही हूँ, लेकिन मुझे बहुत ही अच्छी लग रही है, सुंदर भी दिख रही है। आप देख ही रहे हैं कि इतनी अच्छी सुंदर हमारी आज बाटी बनकर तैयार होने वाली है। तो मैंने पूरी बनाकर रख ली है। अब चलते हम लोग सीधे गैस के पास में। यहाँ पर गैस पे मैंने कढ़ाई में कढ़ाई गरम करने के लिए रख दिया था और इसमें लगभग एक से डेढ़ लीटर हमें डाल देना है पानी और अच्छा उबाल आने देना है। जैसे ही हमारा पानी उबाल आ जाएगा उसके बाद में जो हमने बाटी बनाकर रखी है उसे इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे और मतलब पाँच से सात मिनट तक उबाल आने देंगे हम लोग, क्योंकि पाँच सात मिनट में हमारी पूरी बाटी बनकर मतलब पक कर रेडी हो जाएगी। तो अभी तो बस पूरी डालकर हमें इसे ढक देना है, पाँच से सात मिनट होने देना है। और उसके बाद में देखिए मेरी हमारी पूरी बाटी यहाँ पे मान के चलो फूल के ऊपर आ गई है। जैसे ही हमारी बाटी फूल कर ऊपर आ जाती है उसके बाद में हमें इसे एक प्लेट में निकाल लेना है और प्लेट में निकालने के बाद में इसे पंखे में ठंडा कर लेना है। ठंडा होती है तो हमें पकड़ने में थोड़ा सा ठीक लगता है, इसे थोड़ा सा हमें इसे ठंडा होने के लिए पंखे में रख देना है। और फिर हम लोग गैस के पास में और चलते हैं और ओवन रखते हैं, इसे भी हमें गरम करना है तो पहले ही गरम करने के लिए हम लोग रख देते हैं ताकि हमारी जो बाटी है फटाफट जल्दी से बन जाए। क्योंकि जब ऐसी चीज़ें बनती है तो बच्चों को बिल्कुल भी सब्र नहीं होता है, क्योंकि ऐसा लगता है कि कब बनती है और हम लोग कब खाते हैं। तो इसलिए बहुत ही जल्दी में हमें बनाना रहता है तो फटाफट पहले ही सारी चीज़ें हमें रेडी करना होता है, क्योंकि हमें पता होता है कि जब भी बच्चों को ऐसी चीज़ें हम लोग बनाकर खिलाते हैं तो उनको सब्र बिल्कुल भी नहीं होता है। तो बस इस प्रकार से हमें पूरी बाटी रख देना है और इसे अल्टी पल्टी करते रहना है थोड़ी थोड़ी देर में, तीन तीन चार चार मिनट में, क्योंकि अगर हम लोग ऐसे ही रख देंगे तो बाटी नीचे से जल जाएगी और फिर वो जली हुई बाटी हो या रोटी हो, कोई भी खाना पसंद तो करता ही नहीं है। अभी दोस्तों रक्षाबंधन का समय चल रहा है, इसलिए पूरा परिवार इकट्ठा हुआ है, इसलिए सारी चीज़ें बनाने का मन भी कर रहा है। तो ये देखिए मेरी पूरी बाटी ऐसी फूल कर यहाँ पूरी अलग-अलग हो चुकी है। बस इसकी लास्ट स्टेज बची है और हमारी बाटी यहाँ हो जाएगी तैयार। तो बस हमें थोड़ा सा कढ़ाई में तेल डाल देना है। तेल मैंने इसलिए डाला है क्योंकि बच्चों को घी पसंद नहीं है, इसलिए हम लोग तेल में ही हमेशा, मैं बाटी जब भी बनाऊंगी तो बच्चों के लिए तेल में ही बनाती हूँ और अपने लिए अगर बनाना रहा तो घी में बनाते हैं, क्योंकि घी वाली वे बाटी का स्वाद तो बहुत ही बेस्ट रहता है, लेकिन अगर किसी को नहीं पसंद है तो उनके हिसाब से भी हमें बनाना होता है। तो अभी जैसे बच्चों को नहीं पसंद है तो मैं तेल में डालकर बना दूँगी और उसके बाद में जिनको जो पसंद है, क्योंकि जितने भी दिन बच्चे रहेंगे तब तक हमें सारी चीज़ें उनकी पसंद की ही बनाना होगा और जैसे ही सारी चीज़ उनके पसंद की बनेगी मैं आप लोगों को वीडियो भी शेयर करती रहूँगी। इसलिए आप मेरे वीडियो में हमेशा बने रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर दिन के नए-नए वीडियो आपको मिलते रहे। तो बस अब हमारी बाटी तो यहाँ बनकर रेडी हो चुकी है। दाल हमें कर लेना है फ्राई, और दाल कैसे फ्राई करते ये तो आप सभी लोग जानते ही है। तो बस हमें टेस्टी टेस्टी दाल बनाकर भी रेडी कर लेना है। तो वो इसमें वैसे ज़्यादा समय तो नहीं लगता है। और अभी हाँ दोस्तों, एक बात तो मैं बताना भूल ही गई, क्योंकि जब भी पूरी फैमिली जब इकट्ठी होती है तो जो हमारा रूटीन रहती है, डेली रूटीन, जैसे मैं आप लोगों को तो पता ही है कि मैं योगा क्लास वगैरह जाती हूँ और हमारा खुद का ही ये मतलब क्लास है तो हमें डेली जाना ही होता है। लेकिन अभी पूरी फैमिली एक साथ में है तो जाने का मन ही नहीं होता है और हम लोग ऐसे इतने बिजी हो जाते हैं कि बनाने खाने में, बातचीत करने में तो हमारा समय कैसे निकल जाता पता ही नहीं चलता। तो हमारी रूटीन तो सारी मान के चलो कि टूट ही जाती है। लेकिन कोई बात नहीं, बच्चे जो होते हैं या पूरी फैमिली जो एक साथ में होती है तो वो कुछ दिनों के लिए ही होती है, फिर हमारी रूटीन वही चालू हो जाती है। तो इस प्रकार से हमारी सारी रूटीन अभी चलने वाली है चार से पाँच दिन, क्योंकि पूरी फैमिली मतलब पूरे बच्चे इकट्ठे आ चुके हैं। और अभी रक्षाबंधन है, रक्षाबंधन के भी मेरे ब्लॉग आने वाले हैं। और दोस्तों आज का मेरा ब्लॉग आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि मैंने एकदम झटपट और टेस्टी टेस्टी दाल बाटी बनाई है। थोड़ा हल्का सा मैंने गंजी में चावल रख दिया है, जिसको अगर खाना है चावल तो वो खा सकते हैं, नहीं तो अधिकतर बच्चे तो दाल बाटी ही खाना पसंद करेंगे। तो दोस्तों आज का मेरा वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही न्यू ब्लॉग में। और यहाँ देखिए मेरी टेस्टी टेस्टी दाल बाटी चावल पूरा बनकर हो गया है रेडी। तो दोस्तों अगर आपको भी टेस्ट करने का मन हो तो आ जाइए, क्योंकि पूरा तैयार हो गया है हमारा खाना। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही न्यू रेसिपी न्यू ब्लॉग में। Thank you.